दोस्तो अगर आपकी पीछे सबसे चलाक और हातक सिकारी तिंदुवा पढ़ जाये तो उस टाइम आप तिंदुवा के हमले से कैसे बचोगे क्योंकि या सेरो की तरह हमला करने का नाटक नहीं करता है या सिधा हमला बोलता है इसलिए मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा जिसकी मदद से आप तिंदुवा के हमले से बच सकते हो अगर तिंदुवा हमले के आंदाज में आपकी तरह आगे बढ़ रहा है तो आप कभी पीछे मुड़ कर भागे नहीं क्योंकि आप तिंदुवा से तेज नहीं भाग सकते उसके आँखों में आखे डालकर कभी न देखे ऐसा करने सब चुनवती समझ कर आपकर हमला कर सकता है आप वहीं खड़े होकर जोड से चिलाएं ताली बजाएं और अपने हातों को फैला कर खुद को उससे बड़ा दिखाने की कोशिस करें ऐसा करने से तिंदुवा आप पे हमला नहीं करेगा और आप बच सकते हैं